शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak पर गुरुजी को अभद्र टिप्पणी करना महंगा पड़ गया। फिर क्या था, डीईओ ने लेटर जारी किया और गुरुजी के वेतन को ही रोक दिया गया है। क्या कुछ पूरी खबर है, हम आपको विस्तार से बताते हैं। नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। दरअसल हुआ यूं कि वैशाली के टीचर राहुल कुमार ने KK Pathak पर व्हाट्सएप के जरिए एक अभद्र टिप्पणी कर दी थी, जिसके बाद शिक्षा विभाग ने अब शिक्षक पर एक्शन ले लिया है। जी हां दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि राहुल कुमार जो कि बीपीएससी के द्वारा चयनित किए गए शिक्षक हैं, उनके खिलाफ कड़ा एक्शन जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा लिया गया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि जिला शिक्षा पदाधिकारी ने कड़ा एक्शन लेते हुए लेटर जारी कर दिया है और शिक्षक के वेतन पर रोक लगाने के साथ ही औपबंधिक पत्र को रद्द करने का भी आदेश जारी कर दिया गया है। लेटर में क्या कुछ लिखा गया है, हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल लेटर में साफ तौर पर जिला शिक्षा पदाधिकारी ने बताया कि उपर्युक्त विषयक अंकित करना है कि अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग पटना के बारे में आपके द्वारा जिला के विभागीय व्हाट्सएप ग्रुप में अमर्यादित भाषा का उपयोग किया गया है, जो दर्शाता है कि आप शिक्षण कार्य हेतु अर्हता नहीं रखते हैं। साथ ही आपके इस कृत्य से विभाग की छवि भी धूमिल हुई है। आपके इस कृत्य के लिए क्यों ना आपकी औपबंधिक नियुक्ति पत्र रद्द कर दी जाए। तो साफ तौर पर इस लेटर के जरिए डीईओ ने शिक्षक से जवाब मांग लिया है कि उनका औपबंधिक पत्र जो है उसको क्यों ना रद्द किया जाए। इसके साथ ही साफ तौर पर शिक्षक को डीपीओ में उपलब्ध होने के लिए, यानी कि डीपीओ में उपस्थित होने के लिए साफ तौर पर आदेश दे दिया गया है। पिछले दिनों की बात करें तो शिक्षकों का मुद्दा बड़े ही जोर शोर से गरमाया हुआ था। कई बार ऐसा हुआ कि KK Pathak के द्वारा शिक्षकों पर कड़ा एक्शन लिया गया, कई की नौकरी चली गई तो कई के वेतन भी रोक दिए गए। कुल मिलाकर देखा जाए तो कई तरह के कार्रवाई किए गए थे। तो वहीं इस कार्रवाई को लेकर के KK Pathak के द्वारा जो वो कर रहे थे, उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से शिक्षक राहुल कुमार ने KK Pathak को लेकर एक अभद्र टिप्पणी कर दी, जो किसी भी तरह से उचित समझा नहीं गया, जो किसी भी तरह से KK Pathak के लिए सही समझा नहीं गया। जिसके बाद अब जिला शिक्षा पदाधिकारी ने उस मामले में कड़ा एक्शन ले लिया और एक्शन लेते हुए साफ तौर पर शिक्षक के वेतन को रोक दिया गया। इसके साथ ही औपबंधिक पत्र को रद्द करने का भी आदेश दे दिया गया है। तो आपको बता दें कि लगातार शिक्षकों का मामला तूल पकड़ रहा है। बिहार के सरकारी स्कूल हो या फिर शिक्षक ही क्यों ना हो, आए दिन कई तरह के मामले सामने आते हैं। इसी क्रम में अब एक बार फिर से शिक्षा विभाग के द्वारा एक शिक्षक पर कड़ा एक्शन ले लिया गया है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।